जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें। साथ ही आप मेरे दूसरे चैनल माँ काली माँ काल शक्ति उपासना को भी सब्सक्राइब करें, वहाँ पर भी आपको इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त होगी। मित्रों, आज का विषय ये है कि क्या हम एक से ज्यादा देवता की पूजा कर सकते हैं या नहीं। देखिए मित्रों, ऐसे बहुत से प्रश्न मेरे पास आ रहे हैं कि हम एक देवता की पूजा करते हैं तो क्या हम दूसरे देवता की पूजा कर सकते हैं या नहीं, या हमें सपने में कोई कोई देवता दिखाई देते हैं तो क्या हम उनकी पूजा कर सकते हैं। देखिए मित्रों, पूजा का कोई जो है सीमा नहीं होती कि आप किसकी पूजा करेंगे और किसकी पूजा नहीं करेंगे। आप अपने इष्ट देव एक बनाते हैं और इष्ट देव वो होते हैं जिनके लिए हमारे मन में भाव उत्पन्न होता है, और जब भाव उत्पन्न होता है तो उनकी हम पूजा आराधना करते हैं जिसका हमें पूर्ण फल मिलता है। इसके अलावा भी हमारे घर के कुल देवता होते हैं, एक हमारे घर के रीति रिवाज होते हैं जिसके अनुसार घर में किसी देवता की पूजा चली आ रही होती है, तो जो घर के सभी व्यक्ति होते हैं उनको भी उन देवता की पूजा करनी पड़ती है और ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। लेकिन सब व्यक्ति अपने इष्ट देव अलग-अलग बनाकर बैठे हुए होते हैं। तो ये प्रश्न है कि क्या हम उनकी पूजा भी करें और उनकी भी, यानी कुल देवता कुल देवी की भी पूजा करें और अपने इष्ट देव की भी पूजा करें। इष्ट देव की तो पूजा आपको करनी ही है, हर स्थिति में आपको पूजा करनी ही है। अगर साथ ही अपने कुल देवता की भी पूजा करनी है, कुल देवी की भी पूजा करनी है, आपके पितृ जो होते हैं उन पितरों की भी आपको पूजा करनी है। और इसके अलावा भी अगर आपके घर में कोई चीज मानी जाती है, कोई भी रीति रिवाज है, उसका पालन भी आपको करना है। और साथ ही अगर आप किसी, अगर आपको किसी और प्रकार की परेशानी है जिसके द्वारा आपको कोई दूसरी पूजा बताई जाती है कि आप इसकी पूजा कर लीजिए, आपको इससे लाभ होगा, या आप कोई साधना करते हैं, कोई मंत्र जाप करते हैं, ऐसा नहीं है कि अगर आपने इष्ट बना लिया तो का आप केवल उन्हीं की पूजा कर सकते हैं, किसी और की पूजा नहीं कर सकते। किसी और देवता की कृपा प्राप्त करने के लिए, उनकी सिद्धि प्राप्त करने के लिए भी आप उनकी पूजा कर सकते हैं। लेकिन उसका नियम यह है कि सबसे पहले अगर आप किसी और देवता की पूजा करने जा रही हैं तो सबसे पहले आप अपने इष्ट की पूजा करें।
उसके बाद किसी अन्य देवता की पूजा करें। क्योंकि जो इष्ट की पूजा है, वो तो आपको जीवन पर्यंत करनी है। लेकिन अगर आप कोई आराधना, साधना या सिद्धि कर रहे हैं तो वो आप एक सीमित समय के लिए करेंगे। तो वो सीमित समय के लिए आप दूसरे देवता की पूजा कर सकते हैं या साथ ही किसी अन्य देवता की भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको अपने इष्ट देव की पूजा करनी होगी। ऐसे बहुत सारे व्यक्ति हैं, भक्त हैं, जो कि इष्ट देव के साथ साथ और भी देवताओं की पूजा करते हैं, जिन्हें हम सहायक देवता बोलते हैं। जो भक्त होते हैं, चौकी लगाते हैं, वो अपने इष्ट के साथ साथ अन्य देवताओं की भी पूजा करते हैं। जैसे अगर कोई माँ काली की पूजा करते हैं तो साथ में वो भैरव जी की भी पूजा करते हैं, हनुमान जी की भी पूजा करते हैं, या जो बालाजी की चौकी लगाते हैं तो वो बालाजी की भी पूजा करते हैं, और प्रेतराज जी की भी पूजा करते हैं, भैरव जी की पूजा करते हैं। तो इस प्रकार से साथ में सहायक देवता की भी पूजा वो करते हैं, क्योंकि उन्हें उनसे कार्य लेना होता है। लेकिन सामान्य रूप से अगर सामान्य व्यक्ति की हम बात करें तो सामान्य व्यक्ति भी अन्य देवता की पूजा कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले वो अपने इष्ट देवता की पूजा ज़रूर करें। ये ना करें कि आज तो हमने हनुमान जी की पूजा की, फिर उन्हें छोड़कर हमने भोले शंकर की पूजा की, फिर उन्हें छोड़ के हमने भगवती माँ काली की पूजा की, फिर उसके बाद माँ दुर्गा की करी। ऐसा कोई नहीं, क्योंकि जो पूजा और भक्ति होता है वो एक एक्सपेरिमेंट का विषय नहीं है। आप उस पर शोध नहीं कर सकते। ये कोई शोध का विषय नहीं है, ये भावनाओं का खेल है। आपके भाव जिसके लिए आते हैं वही आपका इष्ट है, और ईश्वर आपके भाव को ही देखता है और उसी से वो प्रसन्न होता है, और प्रसन्न होने के बाद आपके कार्य भी सिद्ध करता है और इस जन्म में सुख देकर आपको अपने परम धाम ले जाता है। क्योंकि जो व्यक्ति अपने इष्ट की पूजा करता है तो वो उसी के धाम को जाता है। तो आशा करती हूँ मैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपकी जिज्ञासा का समाधान भी हुआ होगा। इसी प्रकार मैं आपसे फिर मिलूंगी इसी तरह की वीडियो को लेकर। तब तक के लिए माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे और आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करे। जय महाकाली, जय महाकाल।